हेलो जी वेलकम बैक टो चल कैसे हैं आप सब उम्मित कुदा आप सब बहुत अच्छे को फुल में समय लाइफ को इंजॉय करने को एंड फाइनली भाई अब आपकी इंजॉयमेंट का लेवल और बढ़ने वारा है क्योंकि आज भाई टाटा ने फाइनली प्रोडक्शन करव को रिवील कर दिया है फ्रंड से आप देखेंगे तो विकरम भाई इसमें तो बिल्कुल सेम सी दिख रही है हैरियर भी लगरी है नेक्सवान भी लगरी है सफारी तो भाई टाटा ने अपनी फैम्ली को ना बिल्कुल सेम सा कर दिया चोटे मोठे चैंजिस करके बना दूर से दिखना चाहिए, पता लगना चाहिए, के हाँ भाई, यह Tata family की गाड़ी है, प्रंट की looks की बात करें, तो भाई, यहाँ पे जो Tata का जो logo है, इसको भाई, plane करके, मतलब भार से से लग रहा है acrylic, और क्या पता, इसमे Tata भाई, change करके, इसको illuminate भी कर दे, DRLs को देखें, तो भाई, सेम Tata family के जैसे, भाई, connecting DRLs आपको इसके अंदर मिलेंगे, headlights की बात करें, तो आपको नीचे fog lamp मिलेंगी, यहाँ पे आपको projector, headlights मिलेंगी, नीचे front, lower grill में, और भाई, company ने ना, भाई, समझ लिया है, कि बाद में भाई, गाड़ी को after market modification कराने से बहतर है, गाड़ी को पहले ही, जो हम gloss black कराते हैं, वो gloss black look भाई, complete दे दी है, नीचे तो आप देखो, पहले जितने ही देखें, Harrier को आप देखोगे, Nexon को देखोगे, Safari को, तो ये जो plastic part होता है, ये आपका मैट में रहता है, लेकिन Tata ने इस बार इसको totally gloss black किया है, और हलका सा आपको silver-silver ascent भी इसमें मिलेंगे, और मैट और silky silver होता है, आपको कैसी लगी, कर्व की भाई, मुझे तो अट्रेक्टरी लगी भाई, गाड़ी की लुक्स, हलाकि थोड़ी सी similar, थोड़ी का बहुत जादा similar है, लाकि इसके bonnet की जो resemblance है, वो nexon से ज्यादा जाएगी, क्योंकि फ्रेंट लोग अगर आप इतनी देखेंगे, तो भाई आपको nexon लगेगी, लेकिन भाई ये nexon नहीं है, ये tata curve है, फीचर्स की बात के हैं, तो भाई फ्रेंट में आपको camera मिलता है, फ्रेंट सेंसर भी मिलते हैं, और एडास भी इसके अंदर आपको मिलेगा गाड़ी के अंदर, 360 degree camera मिलेगा, major changes आपको इस गाड़ी के side में and rear में मिलेंगे, अब side की बात करें, तो side में भाई आपको पूरा, जितनी भी clading होती है भाई, यो मैट में देखने को मिलती है, वो इसके अंदर gloss black में देखने को मिलेगी, अलोइस पे तो भाई बहुत तगड़ा चेंज गे टाटा ने, बिल्कुल टोटली इस तरीके के अलोइस बनाया है, भाई, मतलब दिल छूने वाले, मतलब आपको ना देखते ही, पसंद आएंगे, जैसे curve है न, curves जिए गया है, dual रखा गया है भाई, इसको diamond cut alloys है, इस नीच के भाई, आपको इसके अंदर alloys मिलते हैं, जो tar profile है, वो 215, 55, R18 मिलेगी, sound clearance और wheelbase की तो भाई, ताटा कभी कमी रखता ही नहीं है, इसके अंदर आपको 2560 mm का wheelbase मिलता है, साथ में एक चीज़ हम कैसे बूल के भाई, इसके अंदर भाई, आपको याद दिला देंगे, XTV 7W को भूल जाओगे भाई, इसके अंदर अब आपको मिलेंगे, electric door handles, जो पॉप आउट होते हैं, अब आज आते हैं भाई, गाडी के rear पे, तो भाई, इसको देखके कमेंट करके बताना, ये BMW की X4 जैसी लग रही है, Mercedes की AMG coupe लग रही है, या Tata की curve लग रही है, ताटा की curve तो भाई, ये मतलब ना Tata ने इस बार ना कमाल की है, सच में भाई, और ये भी कह सकते हैं कि लंबरगीनी की उरस लग रही है, नहीं कह सकते हैं, टाटा की उरस लग रही है, और एक चीज़ आपको इसके अंदर ना clearly बतायता हूं, टाटा की गार्डियूम आपने मोस्लिम जवेशने से टियागो को जब टिगोर किया गया था, तो जो उसकी एक साथ connected है, और भाई, एक साथ ही खुलेगा, इस बास कि आपको शॉर्ट ही देता हूं, इतना तो बाई, Automotive 17 दूर से देखके पचान लेता है, और रियर लुक्स की बात करें, तो फ्रंट से ज़्यादा भाई, मेरे को इसका रियर लुक्स ज़्यादा पसंदा है, कनेक् इसे कुछ निकाल के कहीं भी ऐसे लगा दिया है, नहीं भाई, बिल्कुल ऐसा नहीं किया गया है, बहुत अच्छे तरीके से भाई, इसको डिजाइन किया गया, फ्रंट लुक्स से बहतर मेरे को इसके रियर लुक्स लगे, शाक फिन इंटिन आपको मिलेगा, पैनरामिक स इसको रिवील नहीं किया है, कि हमने इसकी ग्राउंड क्लेंस कितनी किया है, लेकिन इतना जरूर बता दिया है, कि इसके अंदर आपको मिलेगा 1.5 लीटर का डीजल इंजन विद मैनोर ट्रांस्विशन, जो पाउर प्रोडूस करेगा आपकी, 1.15 BHP and 2.60 Nm का टॉक, और लेंथ भी आपकी भाई 4 मीटर से बड़ी है, मतलब कि आपको मिड सेग्मेंट में टाटा इसको रखेगा, सबसे बड़ी मेन बात रहेगी भाई, इस गाड़ी का प्राइस, टाटा इसका प्राइस कितना रखेगा, कहां पे इसको रखेगा, क्य यह जो गाड़ी है भाई, यह टोटली एक नया सेग्मेंट है, और भाई मुझे नहीं लगता कि इस गाड़ी को खरीदने के बाद, आफ्टर मार्केट एक सेशनी की जूरूत पड़ेगी, यार, लुक अट अधा कार, ग्लॉस ब्लैक इतना अच्छा फिनिश किया है, टाटा ने भाई हलका सा क्रोम आपको दिया है, इसको भी ब्लैक कर देंगे, तो ठीक रहेगा, जब गाड़ी डिलिवरी के लिए रेडियो में प्रॉपर लॉंच होगा, क्योंकि अभी खाली यह रिवील की गई है, बताया गया है, कि यह एक प्रोडक्शन स्पेक गाड़ इस वगेरा गाड़ी में अच्छा मिलेगा 2560 mm का वील बेस है इसके अंदर, इस सेग्मेंट में क्रेटा के अंदर आपको 2600 mm का वील बेस मिलता है, इवन XV-3WB आपको 2600 mm वील बेस के साथ मिलती है, पेस के मामले में टाटा भाई सब को बीट कर देता है, अपने सेग्मे है, क्योंकि बहुत सारे SPICE SHORTS के आ चुके हैं, किसी ने PLANT से कहीं से बहुत भार रिवील कर दिया, TATA ने हार के कहा रहे है छोड़ो तुम सारी बाते हैं, हम CLEARLY रिवील कर देते हैं, तो भाई, आज मैंने आपको CLEARLY दिखा दिया गाड़ी में, एक चीज और, अगर इस recommend box में बताना कि सबसे भाधा आपको इस गाड़ी के अंदर क्या अच्छा लगा इसके ऐलोईज अच्छे लगए, गलॉस बलैक क्या भुआ अच्छा लगा, रियेर जादा अच्छा लगा,े फ्रंट जा बाकि गाड़ी भाई बहुत अच्छे होने वाली है अभी तो ना इस गाड़ी के लिए नेगेटिव कुछ निकल लिन रहा है थोड़ा सा पस आप यूँ कह सकते हो कि फ्रंट लुक्स थोड़ी नेक्सों से मेल लिखाती है अधरवाइस तो भाई गाड़ी पूरी किलर बना बाकि मिलेंगे बाप से में नेक्स्ट वीडियो में तिल नबाइ टेकर और लेप दालाइफ तो फुलेस्ट बाबाई